इस मॉड्यूल में हम एक important step data analysis में जो है data cleaning उसके बारे में बात करते हैं देखिए आपने जब अपने data collection कर ली तो अगला step जो हम quantitative research में कहते हैं वह है data entry अब हम अमूमन data entries किसी ना किसी software के जरीए से करते हैं data आया आपने इसको code किया code करने के बाद और जो software आजकल पाकिस्तान में हमारे ज्यादा तर students इस्तमाल करते हैं social sciences में वो SPSS के नाम से है उसकी file या लोग Excel में भी एंटर कर लेते हैं वहाँ पे जब एक दफ़ा data एंटर हो गया उस file में तो उसको किसी भी तरह के analysis से पहले ये देखना जरूरी है कि वो data दुरस्ट भी एंटर हुआ या नहीं एंटरी के वक्त बहुत सी गलतियां data में रह सकती हैं और अगर आप उनको दूर किये बगहर analysis का आगास कर देंगे तो आप सारह analysis रन करके फिर अगर आपको गलतिया नजर आएंगी तो आपको पूरे का पूरा process redo करना पड़त है जरूरी है कि analysis से पहले data cleaning कर लिजाए और data cleaning में भी सबसे important step जो है वह यह कि आप कुछ भी उस फाइल के साथ करने से पहले उसकी एक backup copy अपने पास संभाल लीजिए मैंने सारा अपना data let's say मैंने कोई questioner था जिसमें 50 सवाल थे और 200 लोगों से data लिया था यह सारा data एक file में एंटर कर लिया चाहिए वो Excel थी चाहिए SPSS थी तो मैं उस file को पहले save कर लूँगा अपने पास उसका backup file बना लूँगा क्योंकि यह आपका original data है इसके बाद आप उसके साथ जो एक copy बनाएंगे उस file की उस copy में आप data की cleaning का process स्टार्ट कर सकते हैं जब आपने file बना ली तो तीसरा step जो आप इसमें करेंगे वो data में anomalies और errors का ढूनना है अच्छा यह anomalies किस नौईयत की हो सकती है मसलर टाइपिंग error हो गया मैंने किसी excel में 4 type करना था गलती से उंगली 2 दफ़र दब की 44 हो गया तो मैं उसको find out कर सकता हूं search में जाके 44 हो गया कोई number जो मेरी actual range of data से बाहर है तो मैं search करके देख सकता हूं कहीं वह आ तो नहीं रहा file में मैं frequency tables generate करके देख सकता हूं कि कोई ऐसा digit तो enter नहीं हो गया जो के possible नहीं था या जिसकी मेरे data में कोई गुझाईश ही नहीं थी तो यह इस तरह की type of errors हो जाती है इसी तरह उसके नहीं तो कुछ नहीं duplicate हो जाता है data मैं एक दफ़र एंटर की आगले तरह आके बैठके दोबारा entry शुरू की तो वही form दोबारा enter कर दिया याद नहीं रहा तो आप देखें के कही duplicate तो नहीं हो गया इसको चेक कर लेते हैं इसी तरह outliers को चेक कर लेते हैं मैं आगे explain भी करूंगा outliers के बारे में लेकिन मुक्तसरन यह है कोई कोई ऐसा number आपके data में आ रहा हो जो usually expected नहीं होता आप देखते हैं कि अच्छे यह एक रजीब सा number आ रहा है जो अमूमन बाकी लोगों ने तो यह number नहीं फिल किया लेकिन यह किसी एक नहीं ऐसा number फिल कर दिया और पूरे data set में इस तरह का कुछ चोटा सा हिस्सा है तो आप उसको identify करें अभी उनकी treatment नहीं कुछ करनी लेकिन identify आप उसको कर सकते हैं कि वो कहीं मौजूद हो इसके मुख्तलिफ steps हैं जिनके जरीए से हम इसको identify करते हैं यह जब आपने कर लिया तो इसके बाद एक और तरह का data में जो मसला आ जाता है entry के बाद वो है missing data natural सी बात है कि जब आप बहुत सारे लोगों से data collect करते हैं तो उन में से बहुत सारे ऐसे भी लोग होते हैं जो किसी सवाल का जवाब नहीं देते हैं कई दफ़ा वो किसी एक सफ़े को ही खाली छोड़ देते हैं यह उन्होंने data प्रवाइड ही नहीं किया अब अगर मैं data ना होने की वजह से अगर मुख्लिफ केसिस को delete करना शुरू करूं तो मेरा तो को 60-70% data delete हो जागा person one ने अपने questionnaire में let's say question number four नहीं answer किया दूसरे ने अपने questionnaire में question number 20 नहीं किया किसी ने अपना जो है वो क्यालिजे qualification ठीक नहीं बताई जेंडर गलत कर दिया कुछ school गलत लिख दिया तो यह गलतियां अमोवन होती हैं तो एकर इसकी बन्याद पर मैं data delete करने लगूंगा तो मेरा actual data कुछ भी नहीं बचेगा मिसिंग data को handle करने के काफी सारे तरीके हैं statistics में और SPSS में भी इसकी options मौझूद है जो अगला step मैंने करना है वो missing data को handle करना है अच्छा इसमें handle करने से मुराद क्या है मैंने आपके इस सरफ 3-4 points जाद अरज की है यह से ज्यादा भी सकते हैं इनमें देखिए कि वो rows नहीं rows से मुराद आप देखिए data file में row एक case को represent करती है जिसमें बहुत सारी missing values आएं एक बंदा है जिसने बहुत सारे सवालों के जवाब नहीं दिये हुए 20 ते 33 सवाल थे उसके अंदर से 5-6 answer की हैं तो आप ऐसी rows को delete कर दें यह उनका data दुरस नहीं है इसके बाद कुछ ऐसे पी तरीके हैं कि जहां पे लोगों ने सवालों के जवाब नहीं दिये तो मैं उनको मुख्तलिफ values के साथ रिवलेज करता हूं मसला एक column मैं देखता हूं question number one है 200 में से दर्म्यान में को 15-20 लोग हैं मुख्तलिफ जगों पे जो नहीं जवाब नहीं दिया तो मैं उस column का य मतलर किसी ने अपना gender नहीं बताया खुद यह नहीं बताया कि male है या female है लेकिन उसने जो school का नाम अपने लिखा है वह girl school है तो में वहां से guess करके अगर उसे नहीं भी बताया तो यह obvious बात है कि वह girl ही हो सकती है लड़की ही हो सकती है लड़कियों के school में लड़का नहीं roll हो सकता तो मैं वहां से वो खुद देखके इसको फिल कर दूँगा कि उसने गलत कर दिया इसी तरीके से और इस तरह के विरियबल्स होते हैं जो अपस में इस तरह से उनको आप क्रॉस मैच कर लेते हैं कि आपको मिसिंग वैल्यूज के बारे में ठीक इन्फर्मेशन मिल जाती है जो बियांड डाउट करेक्ट होती है तो वो आप उनकी जगा पर फिल कर सकते हैं अगर आपको इस प्रॉसस में कोई करेक्ट या फैक्ट्वली 100% करेक्ट नहीं अंदाजा होता कि मिसिंग वैल्यू मिसिंग जगा पर क्या इन्फर्मेशन थी तो यह फाइल को कि वो आपके मुछ्लिफ जो डैटनेएलिसस के सौफसव्टवेयर्स है उनमें अकसेपटेबल हो मसलें आपका एक्सेल posterior égal का या स्प्से उनमें भी अकसेपटेबल है तो आप उसको वो ऐसे फाइल फॉर्मेट में बनाई है जो मुख्तलिफ सॉफ्टवेर्ज में इस्तमाल हो जाता हूँ इसे तरह डेटा की इंटेग्रिटी को चेक करना बड़ा जुरूरी है इंटेग्रिटी से यह मुराद है कि उसकी वैल्यूज एक रीजनेबल रेंज में रहती हूँ मतलब मैं किसी का एचीवमेंट स्कोर मैंने मेयर किया कुछ टेस्ट के जरीए से वो बियांड 100 परसें नहीं जा सकता वो 95 से 900 के इंटेवल में बहुत ज्यादा डेटा नहीं आ सकता तो यह वाली जैनल सी चीजें है यह आप यह चेक कर सकते हैं किया जो पॉसिबल रेंज देटा उसके अंदर ही है सारा कोई extraordinarily high और extraordinarily low value तो exist नहीं करती आपके variable जो categorical nature के थे उसका डेटा भी उसी नौईयत का आया हुआ है या नहीं आया हुआ इस से इसमें डेटा और नौईयत का आ नहीं सकता मेरी entry के process में गलतियां हो सकती थी तो इन तरीकों से वोड गलतियां चेक हो जाती है और डेटा क्लीनिंग जो है यह iterative process है जी मैंने एक दफ़ा कुछ test run किये कुछ checks run किये data थोड़ा clean हो गया that does not mean के 100% वो clean हो गया उसमें कोई ना कोई errors कहीं ना कहीं फिर भी रह जाते होंगे जो noticeable नहीं होते तो मैं उनके लिए इसको iteratively एक से ज्यादा दफ नोट कर लेता है और इस iterative process के बाद जब आप एक कास हद तक आप दोबारा उसको check करें तो आपको लगे कि आप कोई गलती नहीं मिली तो यह उसका terminal point है यहां पर आप इसको stop कर देंगे यह सिर्फ introductory बाते हैं इन में से हर point अपने तहीं जब आप analysis सीखते हैं तो itself एक पू के जहिन में होना चाहिए जब आप data cleaning की बात सूचेंगे